रोज रोज क्या दाल चवल कभी तो मटन बनाया करो यह दाल भी कितनी फिकी बनी है मैं दिन रात इतना कमा के लाता हूं फिर भी मुझे खाने लाए खाना भी ने मिलता तीन देन से घर में खाना बनाने के लिए नमक नहीं है पडोसियों से नमक मांग मांग के खाना बना रही थी अभी तो उनको पूछने में भी शरमाती है और ये, तुम्हारे अब्बु जान, उनको मटन खाना है उन्हें पूछो, उन्हें पता भी है, मटन की कीमत क्या है उनके एक रोज के कमाई भी कम पड़ जाएगी, एक वक्त के मटन के लिए मटन नहीं तो ढंकी, सब्जी तो खिला, इतना तो कमाई लेता हूं मैं अच्छा, कितना कमा लेते हो तुम, तुम्हारी तंखा मेहने में सिर्फ पंद्रा दिन चलती है बता ने, बाकी के दिन हम कैसे गुजार लेते हो पंद्रा सालों में, ना ही नौकरी में बढ़ती, ना तंखा में बढ़ावा कुछ नहीं हो सकता मैं कम कमाता हूं तो घर में टीवी और नफिसा के लिए फोन कहां से लाता है क्या आप वो? कौन सा? ये वाला? आप इसकी बात कर रहे हो? ये आपने मेरे लिए खरीदा है? ये आप पहले इस्तमाल करते थे, फिर अम्मी और अब मैं बिगड चुका है ये ठीक करवाने के पैसे मांगू, तो कहते हैं अगले मैंने करवा लेना पर ये ठीक होने की काबिल भी नहीं है आपको पता है, मुझे कैसे लगता है कॉलेज में ये फोन लेके जाने के लिए आजकल के फोन देखे हैं आपने? स्मार्टफोन होते हैं, स्मार्टफोन आपके सारे पैसे कम पढ़ जाएंगे, वो खरीदने में आप मेरे लिए एक फोन नहीं खरी सकते तुम पॉलेज पढ़ने जाते होई या फोन दिखाने? ज़रुरत क्या है नए फोन की? तुम कहा होते हो ये जानने के लिए मैंने तुमें फोन दिया है और क्या लगा रख है तुम दोनों ने? मैं तुमारे लिए ये नहीं करता, वो नहीं करता तुमसे तो अच्छा रिजवानी है वो तो मुझसे बात ही नहीं करता और जितना मुझसे होता हो, उतना मैं करता हो दिन बर घर घर जाकर पॉलिसी बेशता हो तब जाके तनक्वा आती है मेरी तुमारे लिए जितना भी करो कम ही है न? घर चलाना तुम्हें आना चाहिए आज कऊगे नमक चाहिए, कल कऊगे कार चाहिए तुमारे लिए पैसा ही सब कुछ है, है न? बस अबू बस पैसा ही हमारे लिए सब कुछ नहीं है आपकी कम कमाई की वज़े से हम हमारे सपने मारती हुए जीते आये है बचपन से लेके आज तक किसी भी चीज़ की चाहा की तो आपकी तरफ आपकी कमाई की तरफ देखकर मुँ बंद कर वैसे ही हम जीते आये है अम्मी ने पिछले कई सालों से एक नए सलवार तक नहीं खरीद है जैसे तेसे पैसे बचा कर रोज हमें खाना खिलाती है इसलिए इन सबसे परेशानों कर हम जहाँ जिस लेवल पर जी रहे है वहाँ से उठने की कोशिश की मैंने पर उड़ते हुए पंची के पंक काड़ो वैसे आपने मुझे इंजिनरिंग के बज़ा है बीएसी करवाने पे मजबूर कर दिया आपकी आमदेनी इतनी कम थी कि कोई बैंक लोन देने पे इत्रा रही थी पर आपको क्या? नहीं तो नहीं आपने सपने देखे ही नहीं और आमें देखने की इजासत भी नहीं अब आप कहोगे मैं कहा कम बढ़ गया मेरे कैपेसिटी में जो था वो किया जो भार उस बिल में हरे करता है और कहोगे अपने बेगम को मेरे उलादों को मेरी कीमत नहीं हारे होगी है क्यों कीमत तो तब होगी ना जब आपक अच्छे वालीद और एक अच्छे शोहर होते ऐसा इंसान जो अपने परिवार के सपनों के लिए कुछ ऐसा कर जाता जो उसे उस बिड़ से अलग खड़ा कर देता यह सब कुछ पैसे का खेले गां परिवार कर दो तो ऊब होगी है यह रहा आपके इंशॉरंस का क्लेम और चेक यह रहा आपके इंशॉरंस का क्लेम और चेक